Exercise 7.2 question number 26 देखते हैं हम लोग क्वेश्चन। ये बहुत इजी है, इस क्वेश्चन में कुछ है नहीं। 26 integration हमें करना है किसका, cos root x, cos root x upon में रूट x dx। इसमें हमें सोचना पड़ेगा हम किसको लेट t करें। देखो अगर हम इसको t करते हैं तो रूट x का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है, 1/2 रूट x। तो हम लोग क्या करते हैं, पुट कर लेते हैं या लेट कर लेते हैं, रूट x को हम लोग t late कर लेते हैं। तो इसको differentiate with respect to x, इसका क्या हो जाएगा 1/2 रूट x, x का डिफ्रेंशिएशन ये होता है 1/2 रूट x, और यहाँ पे आ जाएगा dt by dx। यहाँ पे हमें क्या चाहिए, this one इधर, यानी कि 1 by root x d x, इधर तो ये हो गया हमारे पास। इसको 2 को हम यहाँ ले आते हैं, हमें 2 की जरूरत नहीं है यहाँ पे, 2 dt, यानी 1 by root x d x, इसकी जगह हम लोग क्या रखेंगे 2 dt, यानी क्या रखेंगे यहाँ पे 2 dt, ठीक है। और ये cos t आ जाएगा, और cos t, इसके बाद हमारे पास क्या आ जाएगा, सॉरी t आएगा, रूट x लिख रहा हूँ मैं, ये आ जाएगा 2 cos t का इंटीग्रेशन क्या होगा, sin t, sin t plus c। बस यहाँ पे बच्चों को डाउट होता है यार माइनस आएगा कि नहीं आएगा। ये याद रखना, इंटीग्रेशन में जितने भी आंसर्स, इंटीग्रेशन के जितने भी आंसर्स c में आएंगे उसके साथ माइनस आएगा, ठीक है। अगर ये c में आता तो माइनस लगाते, c में नहीं आया तो माइनस नहीं लगाएंगे। तो यहाँ पे आएगा 2, साइन का क्या आएगा हमारे पास, सॉरी t की जगह हम लोग लेंगे root x, sine root x plus c, बस फिनिश हो गया हमारे पास आंसर। क्वेश्चन नंबर हम देखते हैं लोग 27 देखते हैं हम लोग। 27 में क्या बोला गया हमारे को, रूट में साइन 2x into में cos 2x dx। अब अगर हमें तो पता है कि cos sin 2x को ही t put करना है क्योंकि ये मिल जाएगा। अब cos को पुट करेंगे sin तो मिलेगा लेकिन ये अंडर रूट में रहेगा तो दिक्कत करेगा। तो हम लोग किसको लेट करेंगे, पुट साइन को ही करेंगे, sin 2x को क्या पुट करेंगे t, फिर differentiate with respect to x, sine का क्या होता है cos, cos 2x, ये डिफरेंशिएशन कर रहे हैं, ठीक है। और 2x का 2 यहाँ पे जाएगा dt by dx। अगर हम dx को यहाँ ले आए cos 2x dx, ये हो जाएगा 1/2 dt, यानी कि हम cos 2x dx, cos 2x dx इसकी जगह क्या लिखेंगे half dt, half dt, half dt, ठीक है। इसकी जगह मैंने क्या लिख दिया, हाफ dt, half constant था बाहर लिख दिया मैंने, और dt मेरे पास ये रहा। इसकी जगह मेरे पास क्या हो गया, रूट टी। रूट टी को तो आता ही है आप लोगों को सॉल्व करना, यानी कि इसकी t की पावर हाफ dt कर देंगे हम लोग, और इसके अंदर कर देंगे हाफ t की पावर हाफ प्लस वन, यानी कि 3/2 प्लस में 3/2 प्लस सी। पता लग गया ना, n plus one plus one करूँगा 3/2, ये भी 3/2। अब इसको सॉल्व, ये तो बहुत बच्चों वाला है, समझ गए होगे आप लोग, नहीं समझे तो प्लस वन प्लस कर लेना, से हाफ प्लस वन करके, ठीक है। और हमारे पास क्या जाएगा यहाँ पे 1/2 इंटू ये घूम जाएगा, यानी कि 2/3, और ये हो जाएगा t की पावर 3/2 प्लस सी, 2 से 2 कट गया, 1/3 t की जगह हम लोग वापस पुट कर देंगे sin 2x, sin 2x और ये 3/2 प्लस सी। बहुत सिंपल सा आंसर है हमारे पास, हो गया। क्वेश्चन नंबर 28। अब 28 में हम लोग क्या पुट करें कि इंटीग्रेशन में cos x upon में under root 1 plus sin x dx। अगर हम इसको t put कर लेते हैं, पुट 1 प्लस sin x को हम लोग क्या पुट कर लेते हैं, t put कर लेते हैं, क्या कर लेते हैं, t। अब इसका डिफ्रेंशिएट करते हैं, differentiate with respect to x, हमारे पास क्या हो जाएगा, 1 का 0, साइन का क्या हो जाएगा cos x, sign का क्या हो जाएगा cos x dx dt। इसका जो dt by dx आएगा मैंने इसका भेज दिया, cos x dx, इसकी जगह dt आ जाएगा, क्या आ जाएगा अंडर रूट में dt, sorry integration dt आ जाएगा। ये क्या आ जाएगा, इसको मैंने t put करा तो अंडर रूट में t, इसकी पावर क्या हो जाएगी हाफ, t की पावर हाफ, लेकिन जब इसको ऊपर लेके आएंगे तो माइनस हाफ dt, ये हो जाएगा हमारे पास। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, इसके अंदर क्या हो सकता है हमारे पास, इसके अंदर हम लोग अप कर देंगे, इसके अंदर इसकी पावर को t की power half plus one, half plus one plus c, यानी क्या आ जाएगा हमारे पास, ये हो जाएगा हाफ आएगा तो उल्टा जाके आ जाएगा, देखो इसके नीचे हाफ आ गया, ये t की पावर हाफ आ गया प्लस सी, ये हाफ ऐसे बदल जाएगा, ये हो जाएगा 2 और ये हो जाएगा रूट टी प्लस सी। इसके अंदर वैल्यू पुट कर दो, t की जगह हम कर देंगे क्या 1 प्लस साइन एक्स, हमारा आंसर आ गया, ठीक है। 29 में क्या बोला गया है, 29 में हमें दिया है कॉट, ये भी सिंपल है, cot x log sine x dx। एक ही बार में देखते ही पता लग जा रहा है कि अगर हम इसको पुट कर लें t तो ज़्यादा इजी हो जाएगा।
log sine x को हम लोग क्या पुट कर लेते हैं, t। Differentiate with respect to x, sine का क्या हो जाएगा वन, पहले तो लॉग के आगे जो लिखा है लॉग एक्स का क्या होता है 1 अपॉन साइन एक्स होता है, लॉग एक्स का डिफरेंशिएशन क्या होता है 1 बाई एक्स होता है, फिर इस एक्स का 1 हो जाता है। इस कंडीशन में जो इसके आगे लिखा है पहले ये 1 अपॉन में साइन एक्स हो जाएगा, फिर साइन एक्स का डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा कॉस एक्स हो जाएगा, आ जाएगा dt by d x. Cos upon sine क्या होता है cot, cot x, cos upon sine cot x, d x को हम यहाँ भेज देंगे, यहाँ आ जाएगा dt। अगर हम ध्यान से देखेंगे कॉट एक्स dx, इसकी जगह क्या आ जाएगा dt, इसकी जगह क्या आ जाएगा dt, और ये हो जाएगा हमारे पास इसकी जगह t। बस बचा ही नहीं कुछ भी अब तो। t का कैसे करते हैं, t की पावर 2 बाई 2 प्लस c, और t की वैल्यू पुट कर दो। t की वैल्यू क्या आएगी यहाँ पे, ये रहा, ये हमारे पास हो जाएगा इंटीग्रेशन, ये आ जाएगा हमारे पास 1 बाई 2, t की जगह हम पुट कर देंगे ये रहा log sine x, log sine x और half square plus c। Half तो मैंने पहले लिख दिया था, t की जगह log sine x कर दिया मैंने और ये स्क्वायर प्लस c। बस सिंपल सा आंसर ये हमारे पास बचा क्वेश्चन नंबर, तो सब कुछ बहुत इजी है, फिर भी चलो मैं इसको करा देता हूँ। क्वेश्चन नंबर 30 में भी कुछ है ही नहीं, क्योंकि नीचे वाले का पुट कर दो 1 प्लस cos x का पुट कर दो, ये हो जाएगा हमारे पास साइन एक्स और हो जाएगा 1 प्लस में cos x dx। अगर हम इसको पुट कर देते हैं, पुट 1 प्लस cos x को क्या क्या पुट कर दें, t, differentiate with respect to क्या करा, विद रिस्पेक्ट टू x, इसका क्या हो जाएगा, ये तो जीरो हो जाएगा, इसका हो जाएगा साइन एक्स। डिफरेंशिएशन में याद रखना अगर cos से स्टार्ट है तो माइनस लगेगा। इन डिफरेंशिएशन में स्टार्ट जो c से होता है उसका जो आंसर आता है वो माइनस में आता है, और इंटीग्रेशन में जिसका आंसर c में आता है, इसका तो क्वेश्चन c में होता है तो आंसर माइनस में आता है, जिसका आंसर c में आता है उसके साथ माइनस होता है, याद रखना। ये डिफरेंशिएशन का है, ये इंटीग्रेशन का है। तो डिफरेंशिएशन में c से स्टार्ट हुआ था तो आंसर माइनस में आएगा, तो मैंने माइनस लिख दिया cos sin x और यहाँ पे हो गया dt by dx, क्योंकि वो याद ही नहीं है तो कई बार गड़बड़ हो जाता है माइनस प्लस माइनस, क्योंकि ये तो पता रहता है cos का साइन, साइन का cos हो रहा है, माइनस लग रहा है कि नहीं लग रहा है ये भूल जाते हैं। तो मैंने दिमाग में बैठा रखा है डिफरेंशिएशन c से स्टार्ट हो रहा है तो माइनस लगा दो, इंटीग्रेशन में आंसर c में आ रहा है तो माइनस लगा दो, इतना याद रख रखा है मैंने, वरना नहीं तो गड़बड़ हो जाती है, माइनस में dt। ठीक है, अब हमारे पास क्या हुआ, साइन एक्स डी एक्स, इसकी जगह माइनस डी टी आ गया, तो हमारे पास क्या आ गया, माइनस में डी टी, ठीक है। इसकी जगह क्या हो गया, माइनस लगा दिया, माइनस बाहर डी टी एरा। अब हमारे पास बचा क्या, 1 अपॉन में इसकी जगह मैंने क्या माना था, टी। देखो इसकी जगह ये जो था ये माइनस डी टी आया, माइनस बाहर लगाया, डी टी लगाया, बचा ये, तो 1 अपॉन टी, क्योंकि इसकी जगह हमने टी माना था। इसका क्या होता है, लॉग टी माइनस में log t plus c, t की जगह वैल्यू पुट कर दो, टी की जगह क्या पुट कर दो, वैल्यू। टी हमारे पास क्या आया है, माइनस में लॉग टी, टी हमारे पास है 1 plus cos x plus c, बस हमारे पास आंसर हो गया। कई जगह आप देखोगे कि ये 1 अपॉन करके लिखा है, वो क्या होता है, लॉग की प्रॉपर्टी होती है, ये पावर इसका माइनस कर दें, हमारा आंसर इतना आ चुका है। लेकिन अगर कई बार क्या होता है, इसको माइनस कई जगह देखोगे आप माइनस हटा रखा है, तो इसकी प्रॉपर्टी होती है, इसकी प्रॉपर्टी यहाँ पे -1 जाएगा तो फिर ये 1 अपॉन करके हो जाता है कॉस एक्स प्लस सी, ऐसे करके लिखा होता है कई जगह, लेकिन आप यहीं पे छोड़ देना आंसर, हमारा आंसर हो चुका है, ठीक है। चलो फिर फिनिश करते हैं क्वेश्चन नंबर अब, ओ ये कौन सा था, 30, ये 30 था क्वेश्चन, ठीक है। अब हम करते हैं 31 की तरफ बढ़ते हैं।